जोस्तों कभी भी मुझे call कर सकते हैं आप call me for application से, इस application को अपने mobile में install कर लिजे, मेरा ID याद रखिए, call करने के लिए instruction follow करें, आप मेरे YouTube चैनल में subscribe करें, और bell icon को जरूर क्लिक करें, और पचास अजार लोगों का प्यार मुझे मिल रहा है, आपका भी प्यार मुझे मिले, प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें आप, और मेरे वीडियो को like share करते हैं, और अपना comment जरूर करें, और दोस्तों मेरे वीडियो को subscribe करने के बाद bell icon जरूर क्लिक करें, ताकि मेरे latest videos का notification आपको मिलता रहे हमेशा, और अपना business मेरे YouTube को promote करने के लिए इस शक्सन follow कर सकते हैं, ये आपके जितने भी comment आते हैं, जितने भी questions आते हैं, उसको मैं उसका जो मैं answer video के मादे मुसे देश सकूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जतना ज़्यादे आपका question हो, अतना ज़्यादा मैं आपको video बनाके upload करवाऊं, क्योंकि मेरा main aim ये है कि आपको ज्यादा से ज्यादा म मुझे मिलते हैं, और मैं randomly question select करके उसी topic पर video बनाता हूँ, ताकि जल्द से जल्द आपका problem का solution मैं कर सकूँ, तो please मैं आपसे request करूँगा दोस्तों, कि मेरे videos को like करें, और share जरूर करें, share करने से बहुत ज़्यादे लोग इसको watch कर पाएंगे, और अपना question पुछेंगे, और आपको ज्यादा से ज्यादा सिखाने का मौका मुझे मिलेगा, और videos को जो है, आप जरूर मेरे channel को subscribe कर लें, और subscribe करने के बाद bell का icon जरूर क्लिक करें, ताकि मेरे latest videos के notification आपको हमेशा मिलते रहे, और जो भी मैं आपको solution वीडियो के माध्यम से देता, देना चाहता हू आपको तुरंट notification में मिल जाए, ताकि आप उसको watch करें, तो दोस्तो आज का question है, पुछा गया है, इनका नाम है, यह मेरे subscriber है, इनका नाम है, सागर हाल्टर, यह question पूछ नहीं है, सर मेरे एक दोस्त को KBC का link आया है, और उसमें बोला गया है, कि आप link को click करके सवाल का दोस्तो देखिए, आज कल एक, जो है, KBC के नाम से बहुत सारे fraud message WhatsApp आते हैं, और एक fake link जो है, और fake message आपको मिल रहा है, WhatsApp पर चाहे Facebook पर, और उसमें यह बोला जाता है, कि आप link को click कीजिए, और सवाल का जवाब दीजिए, आपको 7 crore जितने का मौका मिलेगा, तो यह बिल लिंक है, और एक news में भी आया है, कि 36,000 का जो है, इसके दोरा fraud किया गया है, ठीक है, तो यह link के चक्र में इस तरह का link है, उसके चक्र में बिल्कुल ना पड़ें, और मैं आपको यह message भी दिखाना है, दोस्तो इस तरह का कुछ message आता है, आप देख सकते हो, जल्दी दिए लिंक को क्लिक करें, और आपको मौका मिलता है, तो इस तरह का link है, यह बिल्कुल fraud है, और इसमें कोई सचाई नहीं है, आप इस link को बिल्कुल क्लिक ना करें, और कोई सवाल का जवाब ना दे, क्योंकि अभी हाल में है, जो है 36,000 का fraud हुआ है, एक व्यक्ति है, उनका नाम अंकुर, उनका नाम अंकुर है, और उनको भी इस तरह का link फेजा गया था, उसमें बोला गया था, इस तरह का message की, आप link को क्लिक करके सवाल के जवाब दीजिए, आपको 7 crore जीतने का मौका मिलेगा, लेकिन उन्होंने link करके सवाल के जवाब दिया, तो उनको एक message आया है उनके access bank से उनको message भी आया, कि उनके account से direct हुआ है, उन्होंने तुरंट message भी आया और phone भी आया, actually, फोन में तुरंट उन्होंने अपना credit card जो होता है, उसको तुरंट block करवा दिया, और उसके बात उन्होंने police में भी cyber crime में भी उसका complain किया, तो इसमें तुरंट अपना police मे complaint किया था, इसलिए उनका पैसा जो hackers के पास पहुंच नहीं पहाता है, उनका पैसा जो है reverse हो गया, फिर से उनको मिल गया, तो दोस्तों ऐसे case में होता क्या है, कैसे ही fraud होता है, मैं आपको बताना चाहूंगा, आप link को जब click करते हो, तो आपको जो कोई application डाउनलोड करना ह होता है, जब आपके application डाउनलोड कर लेते हैं, तो आपको mobile hack हो जाता है, यह hacker को hack कर लेते हैं, और आपके mobile number से जुड़े जो भी account detail होते हैं, तो उसको वो hack कर लेते हैं, और आपका जो कि bank से जब भी आप transition करते हो, तो OTP message आता है, तो वो OTP message भी hackers के पास चला जाता है, त आपका bank account खाली कर सकते हैं, तो यही चीज अंगुर जी के साथ भी हुआ था, तो मैं आपको बिल्कुल यह चीज कर इस सब्द में बोलना चाहूंगा दोस्तों, कि बिल्कुल इस तरह का message को ignore करें, और बिल्कुल इस तरह के message में विश्वास ना करें, और बिल्कुल ignore करना तो इसको बिल्कुल ignore करना चाहिए, तो बिल्कुल आप ignore करें, और इस तरह के चीज में आप लोग नहीं पढ़ें, अगर आप पड़ोगे इस तरह के चीज में लालच करोगे तो हो सकता है, आपका bank account जितना भी आपने मेहनत से पैसा कमाया है, वो सब आपका जा सकता है, इसलिए लालच करें, इस तरह के चीज में ना रहें, बहुत सरे वैसे लोग जो की जिनको knowledge नहीं होता है, उतना technical knowledge नहीं होता है, वो लोग अकसर इस चक्र में पढ़ जाते हैं, और fraud का सिकार हो जाते हैं, और बाद में उनका पैसा return कभी मिल नहीं पाता है, जो लोग जिन मैं सभी लोगों से हांजूर के विंति करूँगा, कि इस तरह के message को जो है, बिल्कुल ignore करें, और बिल्कुल ध्यान नहीं दे, अपने काम से केवल मतलब रखें, तो दोस्तों आसा करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज आप अपना comment ज करें, ताकि बहुत सारे लोग इस वीडियो को वाच करें, और ज्यादा से ज्यादा लोग question पूछेंगे, तो मुझे ज्यादा से ज्यादा आपको सिखाने का मौका में लेगा, तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें, और bell icon को जुरूर क्लिक करें, ताकि मेरे जो भी latest वीडियो म कुछ सीख सकें, दोस्तों, मैं आपको बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा, इस वीडियो को वाच करने के लिए, दोस्तों, कभी भी मुझे call कर सकते हैं, call me for application के दवारा, आप इस application को mobile में install कर लिजिए, मेरा ID याद रखिए, call करने के लिए instruction फॉलो करें, आप मेरे YouTube चै कीजिए, ताकि मेरा latest videos का notification आपको मिलता रहे, और अपना business मेरे YouTube पर promote करने के लिए instruction फॉलो कीजिए, कुछ important link से इनको फॉलो करें, मेरे latest update के लिए, वीडियो अच्छा लगा है, तो like करें, share करें, subscribe करें, और question, doubt, advice, कुछ भी हो, वीडियो के निचे comment में डाल दीजिए, आपके question का जवाब जरूर दूँगा, और दोस्तों, आप चाहते होगी, मैं इस तरह आपके लिए वीडियो बनाता रहूं, तो please, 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 please मेरे YouTube चैनल में subscribe करें, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों,